Second part, अध्याय नौ, how to use the will, इच्छा शक्ति का सदुपयोग कैसे करें। इच्छा शक्ति आपको अमीर बनने में भरपूर मदद कर सकती है। लेखक कहते हैं कि अमीर होने के लिए आपको अपनी इच्छा शक्ति को किसी और पर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी इच्छा शक्ति का इस्तेमाल केवल खुद पर करने की ज़रूरत है, चाहे उस इच्छा शक्ति में किसी और की भलाई ही क्यों ना हो, क्योंकि आप दूसरों को अपने जैसा करने के लिए फोर्स नहीं कर सकते। हाँ, मगर आप दूसरों के आगे अपना एग्जाम्पल सेट करके उन्हें इंस्पायर कर सकते हैं। अपनी will power को दूसरों पर यूज करना गलत होगा। आप उन्हें ये नहीं बोल सकते ये तुम्हारे लिए अच्छा है, क्योंकि आप वाकई नहीं जानते कि किसी और के लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा। इसी तरह आप science of getting rich भी खुद पे अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए आप एक सर्टेन वे में फोकस करो और एक्शन लो। अपने आइडियाज दूसरे पर मत थोपो। याद रखिए कि आपको इस फॉर्मलेस सब्सटेंस के साथ एक पॉजिटिव इंप्रेशन मेंटेन करना है। अपनी इच्छा शक्ति को सुनिश्चित दिशा में सोचने तथा मनवांछित फल प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल करें। एक समय में अपने विचारों को दसों दिशाओं में फैलाने का प्रयास नहीं करें। आपका विश्वास एवं उद्देश्य जितना अधिक गहरा होगा, आप उतनी ही तेजी से कामयाबी हासिल करेंगे। इसके लिए किसी शक या गुंजाइश की कोई जगह नहीं है। आपका हर डाउट आपको अपने सपने से दूर ले जाएगा। इसलिए अपने सपनों को प्रोटेक्ट करो। यदि आप अमीर बनना चाहते हैं तो जरूरी नहीं है कि इसके लिए गरीबी का अध्ययन किया जाए। विपरीत दिशा में कोई काम करके हम सपनों को साकार नहीं कर सकते हैं। बीमारियों का अध्ययन करके हम आरोग्य खोजने का प्रयास नहीं कर सकते हैं। पाप का अध्ययन करके हम पुण्य सीखने का प्रयास करते हैं। निर्धनता का अध्ययन करके हम अमीर कैसे बन सकते हैं? भूल कर भी गरीबी का गहराई से अध्ययन करने का प्रयास नहीं करें। दान धर्म के कार्यों अथवा निर्धनता के समूल नाश की बातें करने वाली संस्थाओं के चक्कर में व्यर्थ का अपना समय बर्बाद न करें। अगर आप गलत चीज के बारे में सोचते रहोगे तो कभी सही कदम नहीं उठा सकते। इसी तरह निगेटिव चीजों के बारे में सोचते रहने से आप उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेंगे। मान लीजिए आपने किसी गरीब को आज पैसा या रोटी दे दी, लेकिन कल फिर उसके पास कुछ नहीं होगा। इसलिए गरीब को हेल्प मत करो, बल्कि उसे गरीबी दूर करने का सॉल्यूशन दो। आप उन्हें सिखा सकते हो कि अपनी गरीबी कैसे दूर की जाए। अमीर बनने का प्रयास करके ही आप निर्धनता से लड़ सकते हैं। गरीबों को किसी की सांत्वना, कृपा, दया अथवा भिक्षा की नहीं, बल्कि प्रेरणा की आवश्यकता है। यदि आप वास्तव में गरीबों की मदद करना चाहते हैं तो पहले आप स्वयं अमीर बने, फिर अमीर बनने के बाद गरीबों की मदद करें। अध्याय दस, further use of the will, इच्छा शक्ति के अन्य उपयोग। लेखक कहते हैं गरीबी और इससे जुड़ी सारी चीजों के बारे में सोचना छोड़ दें। जब भी आप गरीब लोगों के बारे में सोचें या बोलें तो इस तरह सोचें जैसे वे अमीर बनने की प्रोसेस में हों, जैसे उन पर तरस खाने की बजाय आप उन्हें बधाई दे रहे हों।
अब ऐसा नहीं है कि आपके ऐसा सोचने से गरीबी कम हो जाएगी या अपराध खत्म हो जाएंगे, लेकिन गरीबी की सोच रखने से आपके अमीर बनने की प्रोसेस धीमी हो जाती है। उन पर अधिक सोच विचार करने से आपका कीमती समय बर्बाद होता है। इसके बजाय पूरी दुनिया के अमीर बनने में दिलचस्पी लें। आप खुद अमीर बनकर लोगों की मदद जितने असरदार ढंग से कर सकते हैं, उतनी किसी दूसरे तरीके से नहीं कर सकते। अपने सपने का विरोध करते हुए अथवा विपरीत दिशा में कार्य करते हुए उसके साकार होने की आशा करना बेकार है। बीते हुए कल की परेशानियों या संघर्षों के बारे में अधिक मत सोचें। अपने पूर्वजों की कमजोर आर्थिक स्थिति अथवा कठिनाइयों की बार बार चर्चा नहीं करें। ऐसा करने से आपके मस्तिष्क हीन भावनाओं से ग्रसित होना शुरू हो जाएगा। परिणाम स्वरूप यह आपके सकारात्मक विचारों की गति को धीमा कर देता है। अच्छी बातों को सीखने में समय लगाएं। निराशाजनक सूचनाएं देने वाले लोगों या पत्र पत्रिकाओं से दूर रहें। ईश्वर ने सफलता का बीज आपके मस्तिष्क में डाला है। दिन रात सकारात्मक विचारों से उसे पोषित करें, नकारात्मकता से उसकी रक्षा करें। उसके लिए वातावरण तैयार करें ताकि वह उचित दिशा में सही प्रकार से वृद्धि कर सके। सफलता के शिखर पर पहुंचना मानव जीवन का महानतम लक्ष्य है। प्रतियोगिता के मार्ग से होते हुए अमीर बनने का प्रयास करना प्रकृति के नियमों के खिलाफ है, पर यही कार्य जब रचनात्मक विचारों के साथ किया जाए तो सभी कुछ बदल जाता है। बस आपको अपने सपने पर डटे रहना है। अध्याय ग्यारह, acting in the certain way, किसी खास तरीके से काम करना। जब आप एक खास तरीके से सोचते हैं तो ब्रह्मांड उन चीज़ों को आकार देता है जो आप चाहते हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन का इस्तेमाल करने के लिए सही विचार सोचने के साथ साथ आपको काम भी करना पड़ता है, क्योंकि सही विचार सोचने से आपकी मनचाही चीज़ आपकी ओर अट्रैक्ट होती है और काम करने से वह आपको मिल जाती है। इसलिए अपनी मनचाही चीज़ को पाने के लिए आपको प्रैक्टिकली काम करना होगा। विचार प्रेरणा शक्ति है जो रचनात्मक ऊर्जा को प्रयोग में लाकर हमारे लिए वांछित परिणाम पैदा करते हैं। अपने सपने के बारे में विचार करके स्वयं को मात्र उत्साहित किया जा सकता है, परंतु केवल इससे काम नहीं बनेगा। इसे साकार करने के लिए यदि जरूरी प्रयास नहीं किए जाएं तो आपका सपना मर सकता है। जब आप अपने गोल की ओर बढ़ते हैं तो आपका लक्ष्य भी आपकी ओर बढ़ता है। जब आप रुक जाते हैं तो आपका गोल भी रुक जाता है। जब आप सही तरीके से सोचना और काम करना बंद कर देते हैं तो आप अपने गोल को अपनी ओर आने से रोक देते हैं। अभी तक मनुष्य इतनी तरक्की नहीं की है कि सिर्फ सोचकर ही चीज़ों का निर्माण कर सके। अतः मनचाहा प्राप्त करने के लिए विचारों को हमारे प्रयासों की भी आवश्यकता होती है। अपने विचार पर सही ढंग से काम करें, तभी आप अपने सपने को साकार करने में सफल हो पाएंगे। सपना साकार होने पर चीज़ें आप तक स्वयं चलकर पहुंचती है, परंतु उन्हें ग्रहण करने की योग्यता आप में काम करने के बाद ही आ पाएगी, अन्यथा चीज़ें आपकी आंखों के सामने से होकर गुजर जाएगी और आप बस हाथ मलते हुए देखते रह जाएंगे। आपको तुरंत प्रयास करने चाहिए। आप उचित व्यवसाय अथवा वातावरण में नहीं हैं, ऐसा सोचकर अपने प्रयासों को स्थगित नहीं करें। वर्तमान पर ध्यान केंद्रित करते हुए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करें।
बीते हुए कल पर नाराज होकर अपना समय नष्ट न करें। आने वाले कल के बारे में अत्यधिक सोचकर व्यर्थ में अपना समय न गंवाएं। सभी कुछ मायावी अथवा रहस्यमयी तरीके से हो जाएगा, ऐसी भी उम्मीद नहीं करें। समय अथवा वातावरण के बदलने की प्रतीक्षा न करें, बल्कि अपने प्रयासों से इन्हें मनचाहा रूप प्रदान करें। अध्याय बारह, इफिशियंट एक्शन, प्रभावी कर्म। आप उन्नति तभी करेंगे जब आप वर्तमान से अधिक की कामना करते हुए उसे पाने के लिए और अधिक प्रयास करेंगे, क्योंकि प्रयासों में कमी के चलते आपका अधिक की कामना करना पूर्णतः व्यर्थ साबित हो सकता है। संपूर्ण विश्व आज उन्हीं लोगों के प्रयासों के चलते तरक्की कर रहा है जो अधिक की अपेक्षा रखते हैं। जितना संभव हो सके उतना अधिक कार्य आज ही पूरा करने की आदत डालें। जो लोग आज के कामों को कल पर टालते जाते हैं, वे साथ साथ अपनी विफलता को भी सुनिश्चित करते चले जाते हैं। लगन, अगन और मगन होकर प्रयास करने पर अनेक शक्तियां आपको कामयाबी दिलाने की दिशा में सक्रिय हो उठती हैं। हो सकता है आपको प्रयास के अनुरूप परिणाम ना प्राप्त हो, पर यह जानकर छोटे प्रयासों को नज़रअंदाज नहीं करें। छोटे और बड़े दोनों प्रकार के प्रयासों का महत्व है। महत्वपूर्ण यह नहीं है कि आपने कितना अधिकतम काम किया है, बल्कि महत्वपूर्ण तो यह है कि कितना अधिक कार्य आपने कुशलता के साथ किया है। कुछ ही कामों को कुशलता से करने पर विफलता के सिवा कुछ अन्य प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इसके विपरीत कुशलता से किए गए काम आपको सफलता दिलाते हैं। अतः पूरी जिंदगी कुशलतापूर्वक कार्य करके आप मनचाही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अधिकांश लोग मानसिक एवं शारीरिक शक्तियों के बीच सही तालमेल स्थापित करने में विफल हो जाते हैं। वे सोचते कुछ हैं तथा करते कुछ और। सही गलत आप जो कुछ भी सोचते हैं और करते हैं उसमें बहुत सारी शक्ति का ह्रास होता है। अतः क्यों न सही दिशा में प्रयास करके शक्ति का सदुपयोग किया जाए। परिणाम स्वरूप शत प्रतिशत सफलता आपकी मुट्ठी में होगी। एक बार आपको मिली सफलता आपके लिए सफलता के अनेकों अन्य द्वार खोल देती है। अध्याय तेरह, गेटिंग इनटू राइट बिजनेस, सही व्यवसाय की तलाश। किसी भी काम को सफलतापूर्वक निपटाने के लिए आपकी लगन के साथ साथ उस काम को करने में आपकी दक्षता की विशेष आवश्यकता होती है। अक्सर बिना निपुणता के कार्य को पूरा तक कर पाना असंभव हो जाता है। आपकी निपुणता आपको संबंधित कार्य सफलतापूर्वक समाप्त करने की योग्यता तो दिलाती है, परंतु यह जरूरी नहीं है कि इसके माध्यम से आप अमीर भी बन जाएंगे। दुनिया हजारों लाखों ऐसे लोगों से भरी पड़ी है जो अपने काम में पूरी तरह माहिर हैं, परंतु अमीर नहीं हैं। ऐसा नहीं है कि किसी कार्य को करने में दक्ष होना बुरी बात है, परंतु अपनी दक्षता का इस्तेमाल सही दिशा में करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपका मस्तिष्क ईश्वर की ओर से आपको दिया गया सर्वश्रेष्ठ औजार है। इसके सही इस्तेमाल से आप उस व्यवसाय अथवा काम धंधे में जल्दी ही अमीर बन सकते हैं जिसे करना आपको अच्छा लगता है। उस व्यापार में आपकी कामयाबी लगभग सुनिश्चित हो जाती है जिसके विकास में आप अपना तन, मन और समस्त योग्यताएं एवं क्षमताएं आरोपित कर देते हैं। आप किसी भी व्यापार में कामयाब हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप उसे करने में माहिर हो।
आप उसमें अगर बिल्कुल नए भी हों तब भी उसे सीखकर उसमें कामयाब बना जा सकता है, परंतु अपनी रुचि के व्यापार में जाकर कामयाब होना अपेक्षाकृत अधिक सरल होता है। मनपसंद कार्यों को करना ही जीवन का दूसरा नाम है। इच्छाएं शक्ति की परिचायक होती है। अपना प्रत्येक कार्य निपुणता के साथ पूरा करें। अनावश्यक विलंब एवं शीघ्रता दोनों ही आपके लिए घातक है। अध्याय चौदह, द इम्प्रेशन ऑफ इंक्रीज, प्रचुरता की अभिलाषा। दोस्तों, साइंस की बात माने तो यह ब्रह्मांड लगातार फैल रहा है और वैज्ञानिक उसमें होने वाली बढ़ोतरी को मापने की कोशिश में लगे हुए हैं। जब ब्रह्मांड बढ़ता है तो उसके अंदर की सारी चीज़ें लगातार बढ़ती रहती है। बढ़ते रहना ही संसार का नियम है, इसलिए इसमें मौजूद सभी चीज़ें लगातार बढ़ती हैं। लेखक कहते हैं कि मनुष्य अपने जीवन में जो भी काम करता है अपनी आगे बढ़ने की इच्छा के कारण ही करता है। विस्तार का नियम कहता है कि संसार में हर चीज़ कुदरत के अनुसार बढ़ रही है और उसका विस्तार हो रहा है। एक छोटा सा बच्चा एक साल का होने के बाद अपने आप चलने लगता है। वह यह नहीं सोचता कि यह तो बहुत मुश्किल काम है और मुझे इसे नहीं करना चाहिए। वह तब तक कोशिश करता रहता है और आगे बढ़ता रहता है जब तक कि वह चलना नहीं सीख लेता। हम सब लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करना चाहते हैं। ये एक नेचुरल चीज़ है। हमें ज़्यादा नॉलेज, ज़्यादा खूबसूरती, ज़्यादा पैसा और ज़्यादा खुशी चाहिए। हम सब लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं। प्रकृति भी प्रचुरता पसंद करती है। ईश्वर का संदेश भी प्रचुरता के ही संबंध में है। इस पृथ्वी पर जीवित प्रत्येक वस्तु की एक ही अभिलाषा है, वह है प्रचुरता। इसमें रुकावट का अर्थ है मृत्यु। ईसा मसीह के अनुसार उन्हें और दिया जाएगा जिन्हें और अधिक चाहिए, परंतु संतुष्टों से वापस ले लिया जाएगा। अधिक धन संपत्ति की कामना करना कतई अपराध अथवा पाप नहीं है। यह जीवन में प्रचुरता को पैदा करने का साधन मात्र है। प्रचुरता की कामना हमारे आत्मा की आवाज़ है। अपने संपर्क में आने वाले को प्रचुरता की ओर तेजी से अग्रसर होने के लिए प्रेरित करें। महसूस करें आप सफलता पाने की दिशा में तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही आप कामयाबी पाने में हजारों लोगों की मदद भी कर रहे हैं। खुद को इतना अधिक सकारात्मक बनाएं कि आपके संपर्क में आने वाला प्रत्येक व्यक्ति स्वयं के लिए भी महत्वपूर्ण एवं सकारात्मक महसूस करे। उनसे लिए गए मूल्य के बदले उन्हें अधिक कीमती अपनी सेवा प्रदान करें। भूल कर भी अपने स्वार्थ के लिए अन्य लोगों का इस्तेमाल न करें। लोगों को धोखा न दें, न ही उन्हें मूर्ख बनाने का प्रयास करें। दूसरों को अपनी उंगली पर नचाने का प्रयास न करें, न ही किसी और के इशारे पर नाचें। अपने भाग्य के विधाता खुद बने। होड़, प्रतियोगिता, जल्दबाजी अथवा प्रतिस्पर्धा से दूर रहें। जोन्स का गोल्डन रूल याद रखें। दूसरों के साथ ऐसा व्यवहार करो जैसा आपको उनसे अपने लिए चाहिए। अध्याय पंद्रह, द एडवांसिंग मैन, प्रगति पुरुष। लेखक का कहना है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप एक डॉक्टर हैं, टीचर हैं या पुजारी हैं, आप चाहे किसी भी प्रोफेशन में हो, अगर आप दूसरों के जीवन बेहतर बना सकते हैं और उन्हें अवगत कर सकते हैं तो वे आपकी ओर अट्रैक्ट होंगे और आपके काम में आपकी मदद करेंगे। अगर आप उनकी ज़रूरतें पूरी करेंगे तो आप जल्द ही अमीर बन जाएंगे। सैलरी पर काम करने वाले लोगों के लिए भी यही बात सच है। यह ना सोचें कि आपके पास अमीर बनने की अवसर सिर्फ इसलिए नहीं है क्योंकि आप जहां काम कर रहे हैं वहां उन्नति का कोई अवसर नज़र नहीं आ रहा है या आपकी सैलरी कम है और खर्च बहुत अधिक है। आपका बॉस आपके काम से खुश होकर सफलता पाने में आपकी मदद करेगा। इस आशा से भूल कर भी अमीरी के सिद्धांत का इस्तेमाल अपनी नौकरी में ना करें। याद रखें, मेहनत और ईमानदारी के साथ काम करने वाला कर्मचारी अपने बॉस की सबसे बड़ी दौलत होता है। इसलिए उसे वही काम करना पड़ता है जहां पर उसका बॉस चाहता है, न कि वहां जहां वह चाहता है। अपनी सफलता को मन में ठान लें, फिर अपने फैसले को मजबूत करते हुए एक सुनिश्चित दिशा में निरंतर प्रयत्नशील रहें। अपने संपर्क में आने वाले सभी लोगों को सफलता पाने के लिए प्रोत्साहित करना आरंभ कर दें। ऐसा कोई औद्योगिक, राजनीतिक अथवा आर्थिक परिस्थिति नहीं जो आपको आगे बढ़ने से रोक सके। आपकी सफलता स्वयं के घटित होने का मार्ग खोज रही है, बस आपको उसे दिशा देनी होगी। अमीरी की दिशा में आगे बढ़ते समय राह में आने वाले अवसरों को अनदेखा न करें। अवसर एक दूसरे से जुड़े होते हैं क्योंकि आपस में इसके जुड़ाव अदृश्य होते हैं, इसलिए इसका अंदाजा लगा पाना मुश्किल होता है कि कौन सा अवसर आपके लिए सफलता की पहली पायदान साबित होगा। संपूर्ण ब्रह्मांड में आपके लिए अवसरों का अभाव हो ऐसा असंभव है तथा ईश्वरीय नियमों के विरुद्ध भी। जब आप सफलता पाने के लिए दृढ़ संकल्प लेते हैं तो आपकी सफलता का आप तक पहुंचाने का उत्तरदायित्व ईश्वर रचित ब्रह्मांड का होता है। आप बस अपने प्रयास जारी रखें। अध्याय सोलह, some cautions and concluding observations, कुछ चेतावनियां और अंतिम अवलोकन। बहुत से लोग इस बात को सुनकर हंसेंगे कि अमीर बनने का भी कोई साइंस होता है। उनके अनुसार अमीर बनना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि उनका ऐसा मानना होता है कि धन की सप्लाई लिमिटेड है, सरकार की हालत ठीक नहीं है या समाज में काफ़ी समस्याएं हैं। लेकिन यह बिल्कुल भी सच नहीं है। अगर आप इस किताब में बताए गए साइंस के अनुसार काम करते हैं तो आप आसानी से अमीर बन सकते हैं। आप चाहे किसी भी देश, जाति, स्थान अथवा समाज से संबंध रखते हो, अमीरी के लिए तैयार निर्धारित मार्ग पर आगे बढ़कर आप किसी भी समय अमीर बन सकते हैं। आपका अमीर बनना आपके राष्ट्र, जाति, समाज तथा स्थान के लिए न सिर्फ सम्मान का विषय होगा, बल्कि यह अन्य लोगों के लिए सफलता के नए मार्ग भी खोलेगा।
भविष्य में आने वाली संभावित विपत्तियों के बारे में आवश्यकता से अधिक सोचकर व्यर्थ में समय बर्बाद न करें। पूरा ध्यान प्रतिदिन किए जाने वाले कार्यों पर केंद्रित करें। जब आप रोजाना के काम सफलतापूर्वक निपटाने में माहिर हो जाते हैं तो भविष्य में विपत्तियों की आने की संभावना अपने आप ही समाप्त हो जाएगी। उचित अथवा अनुचित जो कुछ भी घटित हो रहा है उसे सृष्टि की निर्माण व्यवस्था में सहयोगी कार्य समझकर देखने का दृष्टिकोण स्वयं में विकसित करें तथा कभी निराश न हो। सुनिश्चित दिशा में कार्य करते हुए मनचाहा प्राप्त न होने की दशा में धैर्य बनाए रखें। कुछ समय बाद आपकी मनचाही सफलता आपके सामने होगी। याद रखें, महान अवसर आंखों से नहीं दिमाग से पहचाने जाते हैं। अब्राहम लिंकन के शब्दों के साथ इस पुस्तक का समापन कर रहे हैं। कमजोर लोग सुरक्षा की तलाश में रहते हैं, जबकि विजेता अवसरों की तलाश में। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको the science of getting rich book summary पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग बुक समरीज और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल books play को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।